आप सभी माता बहन भाइयों को जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा। आज हम कार्तिक महात्म्य के 22वें अध्याय को सुनेंगे। इससे पहले आप सभी मेरे साथ में बोलिए, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। आइए कार्तिक महात्म्य के 22वें अध्याय को सुनते हैं। राजा पृथु ने नारद जी से पूछा, हे नारद जी, अब आप मुझे यह बताइए कि वृंदा के श्राप से भगवान विष्णु का क्या हुआ और फिर वह कहाँ गए? नारद जी बोले, हे राजन, जब सभी देवता भगवान शिव जी की स्तुति कर मौन हो गए, तब भगवान शंकर जी ने उन सब देवताओं से कहा, हे ब्रह्मादि देवताओं, जलंधर तो मेरा ही अंश था, मैंने उसे तुम्हारे लिए नहीं मारा, यह तो मेरी सांसारिक लीला थी। तब ब्रह्मादि देवताओं के नेत्र हर्ष से खिल गए और उन्होंने शिवजी को प्रणाम कर विष्णु जी का वह सब वृतांत कह सुनाया। देवता बोले, हे प्रभु, भगवान विष्णु जी ने आपकी विजय के लिए माँ गौरी की आज्ञा से वृंदा को मोहित कर उसका पतिव्रत नष्ट किया तथा वृंदा ने भगवान विष्णु को श्राप दिया और वृंदा अग्नि में प्रवेश कर परम गति को प्राप्त हो गई। तभी से वृंदा पर मोहित हुए विष्णु जी उनकी चिता की राख लपेटकर इधर उधर विलाप कर रहे हैं। हे प्रभु, वृंदा के श्राप के कारण भगवान विष्णु अब पत्थर में परिवर्तित होने वाले हैं। अतएव आप उन्हें समझाइए, क्योंकि यह सारा चराचर आपके अधीन है। देवताओं से यह सारा वृतांत सुन भगवान शंकर जी ने उन्हें अपनी माया समझाई और कहा कि उसी से भगवान विष्णु मोहित हो गए हैं। हे देवताओं, महादेवी उमा त्रिदेवी की जननी सबसे परे वह मूल प्रकृति है। अतएव विष्णु जी का मोह दूर करने के लिए आप सब उनकी शरण में जाइए। शंकर जी की आज्ञा से सब देवता मूल प्रकृति को प्रसन्न करने चले। उनके स्थान पर पहुंचकर उनकी बड़ी स्तुति की। तब यह आकाशवाणी हुई कि हे देवताओं, मैं ही तीन प्रकार से तीनों गुणों से पृथक होकर स्थित हूँ। सत्य गुण से गौरा, रजोगुण से लक्ष्मी और तमोगुण से ज्योति रूप हूँ। इसलिए तुम सभी उन देवियों के पास जाओ, वे ही तुम्हारे मनोरथों को पूर्ण करेंगी। यह सब सुनकर देवता भगवती के वाक्यों का आदर करते हुए गौरी, लक्ष्मी और सरस्वती को प्रणाम करने लगे। तब देवताओं ने भक्ति पूर्वक उन सब देवियों की प्रार्थना की। उस स्तुति से तीनों देवियां प्रकट हो गईं। तब उन देवियों ने कुछ बीज देकर कहा, हे देवताओं, इन बीजों को वृंदा की चिता भूमि में जाकर बो दो तो तुम्हारे सब कार्य सिद्ध हो जाएंगे। ब्रह्मा आदि उन बीजों को लेकर विष्णु जी के पास आए। देवताओं ने वह बीज वृंदा की चिता भूमि में डाल दिए। हे राजन, विधात्री के बीज से धात्री, लक्ष्मी जी के बीज से मालती गौरी जी के बीज से तुलसी प्रकट हो गई। विष्णु जी ने जैसे ही धात्री, मालती और तुलसी को देखा तो प्रभु की उनमें प्रीति हो गई और वह सारा दुख भूल शालिग्राम में परिवर्तित हो तुलसी की छां में रहने लगे तथा एक रूप से वैकुंठ में चले गए। हे राजन, यह वृतांत शिवजी की भक्ति देने वाला एवं विष्णु जी की कृपा देने वाला है। इतना कहकर के आज के 22वें अध्याय का समापन करते हैं। आप सभी मेरे साथ में बोलिए, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। पुनः आप सभी माता बहन भाइयों को जय श्री राधे, जय श्री कृष्ण।